Shri शिवाय नमस्तुभ्यम। 2024 में महाशिवरात्रि का व्रत कितनी तारीख किया जाएगा, इस दिन से कौन सा नया व्रत शुरू आप कर सकते हैं, साथ ही प्रथम बार शुरू करें या नहीं, यह सब इस वीडियो में पूर्ण रूप से जानकारी प्राप्त करेंगे। चार पहर की पूजा का समय, प्रदोष काल का क्या समय है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम सभी प्राप्त करेंगे, तो अंत तक वीडियो में बने रहिए। साथ ही उपाय के बारे में भी जानेंगे, तो आप सभी पूर्ण रूप से इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। जैसे कि महाशिवरात्रि का व्रत माँ पार्वती और महादेव की विवाह के लिए भी जाना जाता है और साथ ही यह व्रत साल के सबसे बड़े व्रतों में शिव पूजा के स्वरूप में जाना जाता है। साथ ही इस दिन माँ पार्वती और महादेव धरती पर भ्रमण के लिए निकलते हैं और भक्तों के सब मनोरथ सिद्ध कर कर उनके कष्टों को काट देते हैं। तो 2024 में 8 मार्च दिन शुक्रवार के दिन जो है महाशिवरात्रि का व्रत धारण किया जाएगा। प्रत्येक जो महाकाल को मानने वाले विश्व भर में व्यक्ति है वह 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार के दिन व्रत को धारण करेंगे। साथ ही इस दिन आप सभी जो है यह भी जरूर से जान लीजिए कि चतुर्दशी तिथि कब से प्रारंभ हो रही है। फाल्गुन माह की चतुर्दशी तिथि नौ बजकर सत्तावन मिनट से शुरू होते हुए यह तिथि समापन होगी 9 मार्च 2024 को छः बजकर सत्रह मिनट के आसपास शाम के समय। ठीक है, यह बात हो गई। अब व्रत आपको 8 मार्च को धारण करना है तो व्रत कब खोलना होगा, अर्थात व्रत पारण कब करना होगा। व्रत को खोलने का समय 9 मार्च की सुबह होगा, क्योंकि पूरी रात्रि और पूरे दिन जो है महाकाल की पूजा की जाती है। आप इस व्रत में फलाहार ले सकते हैं, दूध, चाय, फल इत्यादि ग्रहण कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो व्रत के पारण का समय होगा 9 मार्च को छः बजकर सैंतीस मिनट से तीन बजकर अट्ठाईस मिनट के आसपास। ठीक है, इस शुभ समय में व्रत को खोल कर अपना जीवन धन्य करें। साथ ही प्रदोष काल का समय क्या रहेगा। प्रदोष काल में पूजा करने से सब कष्ट कट जाते हैं और सब मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। आपको यह भी बात बताते हुए चलूं कि शुक्रवार के दिन 8 मार्च के दिन ही प्रदोष का व्रत भी किया जाएगा। ऐसा दुर्लभ सहयोग बहुत कम बार आया है, जो कि अपने आप में अद्भुत है। प्रदोष का व्रत है, महाशिवरात्रि का पावन त्योहार है और जो है महादेव की कृपा पाने का ऐसा दुर्लभ सहयोग बहुत कम बार मिलेगा। कई सारे उपाय आप इस दिन कर सकते हैं जीवन को सिद्ध करने के लिए। प्रदोष काल की पूजा का समय रहेगा छः बजकर पच्चीस मिनट से रात्रि नौ बजकर अट्ठाईस मिनट के आसपास। स्क्रीन पर मैंने सारी चीज़ें दी हुई हैं, एक एक करके आप नोट करते हुए स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा। आपको बहुत सारा इसमें बहुत जो है जो कन्फ्यूज़न है पूजा का शुभ मुहूर्त इत्यादि में संपूर्ण नियम जानकारी मिल जाएगी। साथ ही आप सभी चार पहर की पूजा अगर करते हैं, पार्थिव शिव पूजा, जो कि रोग संकट नवग्रहों की दशा को काटने के लिए और सब कार्यों की सिद्धि के लिए मानी जाती है, तो चार पहर की पूजा में सबसे पहले प्रथम पूजा आती है। तो ऐसे में छः बजकर पच्चीस मिनट से शाम के समय नौ बजकर अट्ठाईस मिनट के आसपास जो है यह प्रथम पहर की पूजा का समय हो रहा है। प्रदोष काल से यह शुरू कर लिया जाता है और रात्रि तक पूर्ण रूप से पूजा का विधान किया जाता है। रात्रि में ही विशेष पूजा का सुख है महाशिवरात्रि का, शिवरात्रि जिसे कहा जाता है, इसलिए रात्रि में पूजा का ज़्यादा विधान है। दूसरे पहर की पूजा का समय होगा रात्रि नौ बजकर अट्ठाईस मिनट से बारह बजकर इकतीस मिनट के आसपास। साथ ही आप सभी को तीसरे पहर की पूजा का समय मिल रहा है जो है वह रात्रि को बारह बजकर इकतीस मिनट से तीन बजकर चौंतीस मिनट के आसपास। साथ ही इस दिन 9 मार्च भी शुरू हो जाएगा क्योंकि दूसरा दिन लग चुका है, तो चतुर्थ पहर की पूजा का समय होगा तीन बजकर चौंतीस मिनट से छः बजकर थर्टी सेवन मिनट के आसपास। ठीक है, यह बात होगी चार पहर की पूजा का। साथ ही भक्तजन चार पहर की पूजा नहीं कर पाते हैं तो अर्धरात्रि में निशित काल जिसे कहा जाता है उस समय जो है पूजा करते हैं। तो आप सभी को विशेष तौर पर अपनी पूजा विशेष तौर पर रात्रि को बारह बजकर सात मिनट से बारह बजकर जो छप्पन मिनट है इस अवधि में रात्रि को अपना पूजन पाठन जो है, जो सिर्फ निश्चित काल अर्थात रात्रि का ही पूजन करते हैं शिवरात्रि का, तो सिर्फ इस समय में जो है, जो कि कुल अवधि करीब करीब फिफ्टी फोर्टी नाइन मिनट के आसपास हमें प्राप्त हो रही है, इस शुभ समय में अपने पूजा विधान को संपन्न कीजिएगा। तो इस तरह से यह जानकारी थी प्रदोष काल की पूजा का और साथ ही संपूर्ण जो है तिथियों की। तो अब जानते हैं 2024 में आप इस दिन से कौन सा व्रत शुरू कर सकते हैं। तो शुक्रवार 8 मार्च हो रहा है, तो आप सभी प्रदोष का व्रत, इस दिन प्रदोष का व्रत किया जाएगा। तो इस दिन से आप कोई नया प्रदोष का व्रत शुरू करना चाहते हैं अपने पुत्र संतान की प्राप्ति के लिए, रोग कर्ज मुक्ति के लिए, विवाह के लिए, धन संपदा प्राप्ति के लिए, तो इस दिन से आप नया व्रत शुरू कर सकते हैं। निश्चित ही भाग्य खुलेंगे और जितनी भी जीवन में परेशानी चल रही है, कष्ट संकट हो रहे हैं, उन सब का निदान होगा। तो ज़रूर से जो है इस दिन से आप प्रदोष व्रत, जो कि महाकाल को समर्पित सबसे उत्तम व्रत माना जाता है, आप शुरू करें। साथ ही प्रश्न आते हैं कि प्रथम बार इस व्रत को शुरू करें या नहीं। तो बिल्कुल महाशिवरात्रि का अगर अभी तक आपने व्रत नहीं कर रखा है तो इस व्रत को नए सिरे से शुरू करना चाहते हैं, प्रदोष व्रत नए सिरे से शुरू करना चाहते हैं, तो इससे उत्तम दिन कोई नहीं होगा जब नया व्रत शुरू किया जा सकता है। जो मलमास था वह भी खत्म हो चुका है, खरमास भी पूर्ण रूप से समापन में है, तो आप सभी नया व्रत शुरू कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो नया व्रत शुरू करें। इस दिन महाकाल की विशेष पूजा आराधना, महादेव की भक्ति और महादेव की शक्ति को देखने के लिए आप जो है अग्रसर रहें। महाकाल की भक्ति को अपने जीवन में उतारें। रोग दोष संकट पीड़ा कष्ट का निदान होगा और जो सुख चाहेंगे आप इससे प्राप्त कर लेंगे। तो इस दिन महादेव का विशेष श्रृंगार 108 फूल से 108 चावल समर्पित कर कर आप करें, भाग्य उदित होगा। कोई प्रश्न हो पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है। हर हर महादेव।